हाई एब्रिवान गुड मॉर्निंग आज हम क्लास वान मेट के चैप्टर नाइन मेजर्मेंट के टोपिक अन एंड अंडर पढ़ेंगे देखो हमाँ पेज है 104 अन मतलब उपर एंड अंडर मतलब नीचे जहां पर कोई चीज है किसी के नीचे होगा तो वहाँ पर आप अन का यूज करना और अगर कोई चीजए किस के नीचे होगा तो वहाँ पर अंडर का यूज करना on on अन मतलब उपर और you and yeah under मतलब नीचे देखो यहाँ पर एक book table के उपर है तो इसलिए यहाँ पर on यूज क्या गया है book is on the table book कहाँ पर है table के उपर है book is on the table और pen कहां है pen table के नीचे है इसलिए यहाँ पर under का use क्या गया है pen is under the table book is under the table and pen is under the table वैसे ही देखो यहाँ पर एक पैड है पैड के उपर एक चिडिया उड़ रहा है और नीचे एक लड़का खड़ा है तो यहाँ पर क्या use होगा on या under on क्योंकि on मतलब उपर तो यहाँ पर on लिखना यहाँ पर लड़का पैड के नीचे है तो under लिखना नीचे का मतलब under तो यहाँ पर under इच करना a boy is under the tree a bird is on the tree और a boy is under the tree तो यहाँ खूद करना ठीके पीच नमबर 104